उसका खुलासा नहीं हुआ है, जबकि ये बात सबसे पहले मीडिया में पच्चीस अगस्त को ही आई थी। करीब एक महीना अब से दो तीन दिन बाद जो है पूरा होने को आएगा। इस दौरान यहाँ के विधायक, झारखंड के विधायक रायपुर तक गए, रायपुर से लौट कर आए और ये सब जो हुआ उसके पीछे कहीं ना कहीं ई डी की कार्रवाई थी। ई डी ने झारखंड के एक आई ए एस अधिकारी पूजा सिंघल को के घर छापेमारी की, फिर उनको अरेस्ट किया। ममता बनर्जी के साथ भी कुछ कमोबेश यही है। अभी अभी पिछले तीन चार दिनों से लगातार पहले अभिषेक बनर्जी जो कि उनके भतीजे हैं उनको ई डी ने बुलाया, उनसे पूछताछ की। उसके बाद उनके पार्टी के कई नेताओं पर लगातार जो है ई डी सी बी आई एक तरह से दबाव बना रही है या रडार पे उनके नेता हैं। और ममता बनर्जी जो है जिस तरीके से अभी पिछले कुछ दिनों से जो उनके तेवर हैं वो काफी नरम तो नहीं कह सकते बहुत ज्यादा, लेकिन उसमें परिवर्तन साफ तौर पर देखा जा सकता है। तो ये जो तमाम बातें हो रही है इस इसके पीछे यही है कि क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को भी ये एहसास है कि अगर इन राज्यों में, खासतौर से अगर बिहार आप देख लें, बंगाल देख लें, तो इन दो, दोनों राज्यों और झारखंड देख लें, तो इन तीनों राज्यों को मिला के करीब सौ के करीब जो है वो लोकसभा की सीटें हैं। अगर बिहार में भारतीय जनता पार्टी को अगर आप देख लें तो भारतीय जनता पार्टी के पास कोई ऐसा नेता नहीं है जो अकेले ये कह दे कि हम अपने दम पर बिहार में जो है अब आज की तारीख में जितनी सीटें हैं लोकसभा की उनके पास वो हम दोबारा से जीत के आ सकते हैं। अखिलेश यादव और मायावती के बीच क्या होगा ये अभी संशय जरूर है, लेकिन ये तो साफ हो गया कि तेजस्वी और नीतीश कुमार एक साथ आ गए हैं, जे डी यू और आर जे डी के बीच गठबंधन हुआ है, तो बिहार के भीतर लोकसभा की सीटों में क्या खेला हो सकता है ये सभी राजनीतिक विश्लेषक समझ सकते हैं, क्योंकि दोनों ही नेता मिलकर भारतीय जनता पार्टी को रोक सकते हैं और एक सीमित आंकड़े पर रोक सकते हैं लोकसभा चुनाव में। झारखंड में भी यही स्थिति है। झारखंड में जिस तरीके से कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चा और आर जे डी का गठबंधन है, कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चा के बीच दरार डालने की कोशिश हुई, झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायकों को तोड़ने की कोशिश हुई है, कांग्रेस के विधायकों को तोड़ने की कोशिश हुई है। उनके तीन विधायक जो हैं केस कांड में पकड़ा है कोलकाता में, अभी भी कोलकाता में है, बेल पर हैं। लेकिन इन सब के बावजूद अभी भी कांग्रेस और जे एम एम और आर जे डी की संयुक्त सरकार झारखंड में है और भारतीय जनता पार्टी के लिए यही एक बड़ी मुश्किल है कि वो तमाम कोशिश के बाद भी जो है यहाँ पर एक तरह से टकराव बदलाव नहीं ला पाई है। अब ममता बनर्जी के साथ भी यही है कि वो अभी भी मजबूत स्थिति में है, उनको आप इनकार नहीं कर सकते हैं। तो भारतीय जनता पार्टी ई डी या सी बी आई, जिसको लेकर लगातार उनके ऊपर ये आरोप लग रहा है कि जो सेंट्रल एजेंसी है उनको वो यूज कर रही है अपने पॉलिटिकल जो उनके एजेंडे हैं उसको लेकर, और इसका असर कितना होगा, क्योंकि तेजस्वी मुखर होकर बोल रहे हैं। अगर आप देखें तो पिछले दो दिनों में तेजस्वी यादव ने फिर से एक बार कहा है कि वो डरने वाले नहीं है। वो बार बार ये कह रहे हैं कि हम तो ये कहते हैं कि ई डी सी बी आई जो उनका आवास है दस सर्कुलर रोड, उसमें आकर दफ्तर खोल ले, हम उनको जगह देने के लिए अभी भी तैयार हैं।
लेकिन ई डी और सी बी आई की भूमिका कैसे बदलेगी आने वाले समय में, इस पे सब कुछ डिपेंड करता है, क्योंकि हेमंत सोरेन के ऊपर भी आरोप है, तेजस्वी यादव के ऊपर भी आरोप लगे हुए हैं, ममता बनर्जी के जो सबसे मजबूत स्तंभ है अभिषेक बनर्जी, उनके ऊपर भी आरोप लगे हुए हैं। तो ये जैसे जैसे लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस नजदीक आएगा, हो सकता है कि इन सेंट्रल एजेंसियों की जो भूमिका है वो बदल जाए और उसका असर जो है दिखने लगे या दिख भी सकता है।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप ये आ, लेकिन आ, सवाल यही उठ रहा है कि मायावती रविंद्र जी, अगर आ, इतना जांच एजेंसियों के दबाव रहा है और उसकी वजह से वो चुप रही हैं, तो अचानक का ये बदलाव उनमें क्यों आ रहा है? इसको लेकर सपा की तरफ से भी तो कुछ रिएक्शन होंगे ना, क्योंकि अभी तक तो कोई रिएक्शन उधर से नहीं आया है। लेकिन हाँ, ये जरूर है कि अगर वो सपा को लेकर के जब लगातार जिस वक्त बी जे पी पर हमले करने थे तो वो सपा पर हमले कर रही थी, ज्यादा दिन पुरानी।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें Twitter पर और लाइक करें Facebook पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ news nasha।